सुबह की जल्दबाजी में ऐसा कौन सा नाश्ता बनाएँ जो कि जल्दी बन जाए और टेस्टी भी बने? ये बच्चे, बड़े और सभी को बहुत पसंद आएगा। यहाँ पे मैंने लिया एक कच्चा आलू जिसको अच्छे से धुल के, छील के और घिस लिया है। यहाँ पे देखिए मोटे वाले, थोड़ा बीच वाले जो ग्रेटर होता है ना, उससे ही घिस लिया है। अब इसको एक बोल में डाल देंगे। अब इसको क्या करेंगे, अच्छे से हमने धुल के लिया था, पानी इसका बिल्कुल हटा देंगे। अब इसमें कुछ सब्जियाँ डालेंगे जिससे आप अपने हिसाब से सब्जियाँ ले सकते हैं। तो मैंने गाजर है, प्याज है, हरा धनिया है, इनको बारीक बारीक काट लिया है और जो गाजर है ना उसे ग्रेट कर लिया है। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा कटोरी चावल का आटा और आधा कटोरी यहाँ पे डाला है मैंने सूजी। अब आधा कटोरी इसमें पानी डालेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना पड़ता इसमें क्योंकि सब्जियाँ हैं ना उसका भी पानी निकलता है, गाजर है, प्याज है। तो यहाँ पे मैंने आधा कटोरी पानी डाल दिया। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह का बैटर हो गया है। अब अगर ज़रूरत लगेगी तो पानी थोड़ा सा बाद में डाल देंगे। अब यहाँ पे आधी छोटी चम्मच डालेंगे भुना हुआ ज़ीरा, आधी छोटी चम्मच धनिया का पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच। अब इसमें आधी छोटी चम्मच मैंने लिए कुटी हुई लाल मिर्च। तीखा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। आठ से दस बूंद इसमें डालेंगे नींबू का रस। तो नींबू का रस बहुत ज़्यादा नहीं डाला मैंने, बस सिर्फ आठ से दस बूंद डाला है। नमक डाल के इनको अच्छे से हमें मिला लेना है सारे मसालों के साथ। अब थोड़ा सा मैं पानी इसमें और डाल रही हूँ, मुझे थोड़ा थिक लग रहा था तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है, यानी एक कटोरी से कम पानी इसमें मैंने डाला है। अब इसे कवर करके हम रख देते हैं दस मिनट के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ बैटर हमारा इस तरह का हो गया है। तो बहुत ज़्यादा पतला इसे नहीं रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा मोटा रखना है। तो यहाँ पे ना इसको नरम मुलायम बनाने के लिए थोड़ा सा मैंने डाला है इनो, यानी आधी छोटी चम्मच इनो डाला। इसकी जगह आप थोड़ा सा बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, इससे ना ये जो नाश्ता है बहुत ज़्यादा मुलायम सा बनेगा। अब एक तवे पे मैंने दो चम्मच तेल डाला है और यहाँ पे सफ़ेद तिल, कुटी हुई लाल मिर्च डाल के ना इसके ऊपर ये नाश्ता बना सकते हैं। आप बिना तिल के और मिर्च के भी बना सकते हैं डायरेक्ट तवे पे डाल के। तो यहाँ पे इस तरह से फैला लेते हैं और इसे कवर करके दो मिनट पकाएंगे क्योंकि आलू जो है ना वो कच्चे हैं, सूजी तुरंत पक जाती है। बस इसको उलट के इस तरह से आप सेक लेंगे, इसे ढकेंगे नहीं क्योंकि आलू दो मिनट में पक जाते हैं, पतले पतले थे ना। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से उलटते पलटते ये जो हमारा नाश्ता है वो बनके तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी लगता है, आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं, सुबह में बना सकते हैं नाश्ते के टाइम पे। ये फटाफट से बन जाता है और इसमें जो सब्जियां आप चाहें वो सब्जियां डाल सकते हैं। बच्चे भी बहुत शौक से खा लेते हैं, बड़ों को भी पसंद आता है। तो यहाँ पे देखिए हमारा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी और नरम मुलायम सा ये नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखा देती हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने दो भाग में इसको कट कर लिया है। यहाँ पे देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ ये कितना नरम मुलायम सा बना है और इसमें सारी सब्जियाँ भी हैं और बहुत ही टेस्टी मज़े का। मैंने इसे तीखी चटनी के साथ सर्व किया है, आप सॉस के साथ या मीठी चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। आई होप कि वीडियो पसंद आई होगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।